समानतर स्रिनी से संबंदित महत्वपून सवालों पर चर्चा लोग बच्चों समानतर स्रिनी पर हम अध्यन कर रहे थे और एक्जम्पल के लिए मैंने आप लोगों को कुछ समानतर स्रिनीओन के उध्यदान भी पहाड़े हैं जैसे मानलों करथ हम नेर्च समानतर बच्चों फर इनक्रचा 5 सा 5 दूनी दस, प्ाश क तिया, पंदरा, पंच्योग, पीस। इस तरीके से हम लेते हैं तो यह भी एक समानतर स्रेनी मानी जाती है यह भी आपकी एक समानतर स्रेनी है अब इसमें जो पांच है आपका पर्थम पद है यह है फिर यह क्या हो गया प्रथम पद अब क्या हो गया ऑप जाए फ्रथम पद लुट्ड त्रत्ती पद अपके से अब इनकी बीच में जो डिफ्रेंस है पांच है है यह आप का ड़ी है यह आपका D है यह आपका D है तो यह देखें कि 5 आप देखेंगे 5 फिर 5 धन 1 इंटू 5 और फिर 5 धन 2 इंटू 5 एंड 5 धन 3 इंटू 5 पाँच और 5 एकम 5 पाँच पाँच और 5 दस यह 10 हो गया 5 दूनी 10 10 और 5 15 हो गया 5 थिया पंद्रा और 5 बीस यह तो यह आपका फर्स्ट टर्म सिकेंड टर्म थर्ड टर्म और यह आपका हो गया आपका चत्थूर्त टर्म पाँच बाद चोथा पद यह आपका चोथा पद हो गया तो अब इसमें हम देख रहे हैं कि A यहने पर्थम और A प्लस 1D की द्यूत्य पद हो गया देखो पद दूसरा है यह पुरा आपका द्यूत्य पद है इसकेंड टर्म मगर यहां 1D और 3D पद मगर यहां 2D है और 4D मगर यहां 3D है तो 4D 4 से कम 3D इस परकार से हम इसके पदों को लिखते हैं तो इस तरीके से आप किसी भी समा कर दर्शा सकते हैं तो इसी पर आधरितमों परिउच्छा की दर्श्टी से महत् coming सवाल आपको करा जाए जाए जाएंगे इसमें से एक महत्वी सवाड जो मैं आपको करा रहा हूं परिच्छा की द्रश्टी से बहुत महत्ववर अधर्षी इस 31 लग्रा पद वाण ग्याद करो जिसका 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 ग्यारवा पद 38 ग्यारवा पद 38 और सोहलवा पद 73 है 73, 73, 73 हैं तो इस तरीके से आपको एक सवाल दिया गया है कि उस AP का, उस समंतर स्चनी का 31 पद क्या होगा जिसका 11 पद तो 38 और 16 पद 73 है Very simple अब इसमें देखो आप यह लिखा हुआ 11 पद कौन सा पद है? 11 पद अब 11 पद इसको अगर हम solve करें तो बहुती सरंता से ही हो जाता है 11 वा 11 पद अभी मैंने आपको थोड़ा सा introduction कराया था कि पहला पद तो यह दूसरा पद क्या हो गया आपका? दूसरा पद आपका हो गया A, दूसरा पद क्या हो गया? A प्लस 1D पद दूसरा है मगर 1D तीसरा पद क्या हो गया? A प्लस 2D तो इसी परकार 11 पद क्या हो जाएगा? A प्लस 10D जैसे जैसे कि दूसरा पद क्या था? 1D तीसरा पद क्या था? A प्लस 3D A प्लस 2D और चोथा पद क्या था? A प्लस 3D इसी परकार 11 पद क्या हो जाएगा? यह हैं और आपका सोहलवा पद कितना है दिया अब ग्यारवा पद कितना दिया 30 आप इसकी जगे 38 पुट कर दो इसकी जगे 38 पूट करें और 16 पत कितना दिया 73 पूट करें अब आप देख रहे हैं विलोपन वीडी से बड़ी सदलता से हो रहा है कि यहां पे ए ए सेम है तो अब यहां पे अम लिख सकते हैं घटाने पर एक में से दो को समीकन एक में से दो को घटा देंगे तो यह घटाने कडने पचल मतल जाएंगी यह अपका पुलस वाला था यह भी माइनुस का हो जाएगा आपका है ना और यह माइनस का हो जाएगा अब मैनस का ए जृट सब्दरींद डी कि में से दस डी के है तो माइनस के जिटने बचे घट आल लिगत्ट इक पांच डी भचेंगी पांच पांच दिया, उब बरावर अभी हम माइनस के कितने हे, यह माइनस के आपकें सेवन्टि-th Aww-il 73 में से आपको 38 गढ़ाना है एक इसको देंगे 13, 13 में से अड़ के तो पांच, उब बरावर और इसने किस को दिया सो 26, 6 में से 37 गला है तो 33 मगर माइनस के क्योंकि माइनस के अदिके अब ये वाला माइनस ये वाला माइनस और ये माइनस के इसलिए आप देखेंगे डी बराबर कितना हो जाएगा ि 25 अपन 5 for 5 से 5, 7 जा दे इसलिए गीजिए इकल गया अब दीए अमनाई एक्वेचिन 1 में पुट कर देंगे आप। एक्वेचिन पुट कर देंगे आप। पुट कर देंगे इसलिए इसलिए तो 7 in equation 1, 3, 8 is equal to a plus 10 और d की जगे आगे आपका 7, तो 30, 8, 10, 7 जा, 70 इट के तर आएगा, minus का 70 is equal to a, तो अब यहाँ पर इसको इसमें से minus करेंगे आप, तो 10 में से 8 गया तो 2, और 6 में से 3 गया तो 3, minus के, minus क्या हैं आपके, 32, a का मान कितना है, minus 32, अब a का मान भी आपको मिल गया, d का मान भी मिल गया, अब आपको निकालना क्या है, 31 वा पद, क्या निकालना आपको, 31 वा पद निकालना है, कि 31 वा पद क्या होगा आपका, तो very simple 31 पद निकालने के लिए आप क्या करेंगे 31 पद निकालने के लिए आप क्या करेंगे वापिस उसी फारमुले का NB पद का यूज करेंगे 31 पद 31 पद 31 पद बराबर क्या A प्लस 30 D 31 पद 31 पद A कितना था आपका माइनस का 32 A माइनस 32 प्लस 30 इंटू 7 माइनस 32 प्लस 27 इंटीस तो 10 में से 2 गया तो 8 यहाँ पे 0, 20, 17 178 इस तरीके से 31 पद 31 पद आपके सामने निकल चुका है 188 तर आपका 31 पद आया तो हमने इसमें करा क्या है हमने सावल को पड़ा कि भई या 31 पद ज्याद करो 11 पद 38 से 16 पद 3 होत रहे तो CDC गणित लगाई हमने हमने CDC गणित इसमें यह लगाई है कि पहले तो हमने देखा कि भई पदों को किस परकार से लिखा जाता है परतम पद A तो द्यूत्य पद A प्लस 1D तरत्य पद A प्लस 2D चतुर्त पद A प्लस 3D पंचम पद A प्लस 4D तो मतलब 5 वापद तो D कितना? 4 छटा पद चटा पद अगर लिखेंगे तो क्या लिखेंगे? A प्लस 5D D मतलब एक कम चटे की बात करेंगे तो 5D इसी परकार 16 वापद तो 16 वापद तो मैंने यह लिखा 15D उसमें लिखा था मैंने 15D A प्लस 15D फिर 11 वापद A प्लस 10D और इस परकार से हमने एक्वेशन 1 & 2 विलोपन विदी सहल करी A और D के मान निकले और इक अत्री स्वापद तो A प्लस 30D A और D का वेल्यू पूट करा उतर आगया तो very simple question मगर परिक्षा की दर्ष्टी से is very important महत्वपुन सवाल तो इस तरीकी के दुरा आपके पास सवाल आते हैं परिक्षा में तो आपको बड़ी सरलता से इन्हें हर करना चाहिए ओके ठीके